Hello friends, Aashi Stitching में आपका स्वागत है। आज मैं अम्ब्रेला स्कर्ट बनाना बताऊंगी। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरा आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। स्कर्ट बनाने के लिए मैं तीन मीटर कपड़ा ली हूँ, ये कॉटन का फैब्रिक है। सबसे पहले कपड़े को दो लेयर में अच्छे से फोल्ड कर लेना है। इस तरह से चारों साइड से बराबर में मिलाते हुए पहले कपड़े को हम टू लेयर में फोल्ड कर लेंगे। बीच में कहीं सिकुड़न ना आए कपड़े में। चारों साइड से बराबर में मिलाते हुए बिछा लेना है इसको। और देखिए दो लेयर में फोल्ड करने के बाद एक तरफ का कॉर्नर हम पकड़ेंगे और इस तरह से हम ट्रायंगल में इसको फोल्ड कर लेंगे। ठीक है, इस तरह से देखिए इसको भी जब हम फोल्ड करेंगे तो कपड़ा बराबर होना चाहिए, बीच में कहीं सिकुड़न ना आए। एकदम बराबर में इसको फोल्ड करके रखना है, जैसे मैं रख रही हूँ। इसमें जो ऊपर वाला जो लेयर है टू लेयर, वो थोड़ा सा छोटा है और नीचे वाला टू लेयर बड़ा है। देखिए ये वाला टू लेयर है और नीचे वाला भी टू लेयर है। तो फोर लेयर में इस तरह से इसको ट्रायंगल में फोल्ड कर लेना है। और फोल्ड करने के बाद देखिए ऊपर से जो ऊपर वाला जो कॉर्नर है वहाँ से हम कमर का निशान लगाएंगे। तो जितना भी कमर है उसका चौथा भाग लेना है, उसमें वन इंच प्लस करते हुए हम निशान लगा लेंगे। और निशान लगाने के बाद देखिए जितना लंबाई में आया है इंच टेप को ऊपर कॉर्नर में रखते हुए और सेम वही लंबाई हम इस तरह से हल्का सा राउंड में घुमाते हुए हम निशान को बना लेंगे। देखिए हल्का सा ये राउंड में आएगा इस तरह से। और फिर ये निशान बनाने के बाद अब हम इसके नीचे हम स्कर्ट का लंबाई का निशान लगाएंगे। तो स्कर्ट की लंबाई मैं यहाँ रख रही हूँ फोर्टी इंच और कमर का निशान मैं थर्टी एट इंच का लगाई हूँ। तो फोर्टी इंच पर इस तरह से निशान लगा लेना है नीचे। और फिर उसके बाद से हम इंच टेप को ऊपर कॉर्नर में ले जाएंगे और वहाँ से ऊपर इंच टेप को एक ही जगह रखना है कॉर्नर में, लेकिन नीचे का इंच टेप हम आगे के साइड करते हुए और जो भी लंबाई है उस लंबाई पर हम निशान लगाते जाएंगे। ये ध्यान में रखना है कि इंच टेप को कॉर्नर में एक ही जगह रखना है, सिर्फ नीचे के साइड इंच टेप को उठाना है और पूरे राउंड में यानी कि पूरे घेर में हम निशान लगाते जाएंगे। जो भी लंबाई है आपका उसके अकॉर्डिंग आप निशान लगाइएगा। तो यहाँ देखिए इस तरह से मैं दोनों साइड से यानी कि एक साइड से दूसरे साइड तक मैं इस तरह से मैं निशान लगा ली हूँ इंची टेप को एकदम सीधा रखते हुए कॉर्नर में। अब हम इस निशान को मिला लेंगे, डार्क करते हुए निशान को मिला लेना है। पूरे घेर वाला निशान हम डार्क कर लेंगे।
ये देखिए, इसमें जो मैं निशान लगा रही हूँ तो नीचे का जो टू लेयर कपड़ा था वो बड़ा है और ऊपर वाला जो टू लेयर था उसमें दूसरे वाले साइड से तो बराबर में है, लेकिन इस साइड कपड़ा छोटा हो रहा है, ये वाला साइड। तो इतना कपड़ा हम नीचे से इसमें ज्वाइंट करेंगे, ठीक है। तो पहले इसी निशान पर कटिंग कर लेना है। ऊपर का जो कमर वाला निशान है उस पर कटिंग करना है और फिर नीचे घेर का जो मैं निशान बनाई हूँ उस पर कटिंग कर लेना है। बहुत ईजी होता है अम्ब्रेला स्कर्ट की कटिंग। तो यहाँ देखिए, यहाँ मैं ऊपर की मैं कटिंग कर ली हूँ। अब नीचे जो घेर का निशान मैं लगाई थी उस निशान पर मैं कटिंग कर रही हूँ। इस तरह से कटिंग करना है और नीचे से जो भी कपड़ा एक्स्ट्रा है उसी कपड़े में से यहाँ ऊपर हम ऊपर का जो टू लेयर छोटा हो रहा है उसमें कटिंग करके अटैच करना है। तो अटैच स्टिचिंग के टाइम में करना बताऊंगी। अभी देखिए, अभी मैं यहाँ नीचे से मैं कटिंग कर ली हूँ। इस तरह से, इस तरह से रखना है और इसमें अटैच कर लेना है। अटैच करने के बाद फिर बाकी स्कर्ट का स्टिचिंग करना मैं बताऊंगी। तो टू लेयर का मैं टू लेयर में मैं कपड़े को कट कर ली हूँ। तो ये हो गया स्कर्ट की कटिंग। अब हम इसमें ऊपर का जो बेल्ट अटैच करना है उसकी कटिंग मैं बता रही हूँ। तो जो साइड से जो कपड़ा निकला है नीचे से, उस कपड़े को मैं ले रही हूँ। तो देखिए, बीच का जो कपड़ा था वो उरेब में कटा था, तो उसको हमको नहीं लेना है। नीचे का जो ये कपड़ा है, जो सीधा सीधा कपड़ा गया है, वहाँ से बेल्ट की कटिंग करूँगी मैं। तो कपड़ा थोड़ा सा छोटा छोटा है तो इसमें ज्वाइंट लगेगा। तो मैं कपड़े को फोर लेयर में रख रही हूँ। इस तरह से जो सीधा वाला कपड़ा है उसी को रख रही हूँ मैं फोर लेयर में। पूरे पट्टी नहीं कटिंग करना है क्योंकि उससे बेल्ट बिगड़ जाएगा, फिनिशिंग अच्छी नहीं आएगी। तो जो सीधा वाला पट्टी है वहाँ से मैं कटिंग कर रही हूँ। तो थर्टी एट इंच मेरा कमर था, उसमें वन इंच में प्लस की थी। टोटल मेरा टेन इंच था कमर का चौथा भाग। तो फोर्टी इंच हमको बेल्ट भी लेना है। तो टेन इंच फोर लेयर में कपड़ा है, तो यहाँ मैं टेन इंच का मैं निशान लगा रही हूँ। फोर्टी का चौथा भाग आएगा टेन इंच, तो चार लेयर में है ये। उसको जब अटैच करेंगे तो टोटल आ जाएगा फोर्टी इंच। चौड़ाई मैं यहाँ रख रही हूँ फोर इंच। लास्टिक मेरी थोड़ी सी पतली है तो उसके अकॉर्डिंग मैं फोर इंच ले रही हूँ। आपकी अगर लास्टिक चौड़ी हो तो आप फाइव इंच भी ले सकते हैं बेल्ट वाला कपड़ा, ठीक है। तो इस तरह से उसी निशान पर कटिंग करना है, साइड से कपड़े को बराबर कर लेना है और इन चारों पीसों को एक साथ अटैच कर लेंगे तो ये फोर्टी इंच का आ जाएगा। फिर इसको हम कमर में अटैच करेंगे, ठीक है। तो यहाँ मैं स्कर्ट की मैं कटिंग बता दी हूँ। इसमें मैं अस्तर भी लगाऊंगी, तो अस्तर का कपड़ा मैं दूसरा ली हूँ, उसको सेम इसी तरह से कटिंग करना है जैसे मैं ये वाला कपड़ा कटिंग की थी। तो देखिए, यहाँ मैं अस्तर वाले कपड़े की भी मैं कटिंग कर ली हूँ। इसमें भी ऊपर का जो टू लेयर था उसमें कपड़ा छोटा हो गया था, तो यहाँ मैं अटैच कर लूँगी। और इसमें बेल्ट की कटिंग नहीं करना है, बेल्ट सिर्फ हम मेन कपड़े का रखेंगे। वीडियो अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। वीडियो देखने के लिए thank you.